मेरी आज की छोटी सी वीडियो। होप सो कि आप सब खैरियत से और ठीक ठाक होंगे। परेशान नहीं होना, मैं हूँ ना। अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. Hope so कि आप सब खैरियत से और ठीक ठाक होंगे। आज मैं आप लोगों के लिए रेमेडी लेकर आई हूँ। सर्दियों की वजह से अगर आपकी स्किन भी ख़राब हो चुकी है तो बिल्कुल भी परेशान नहीं होना, मैं हूँ ना। अगर आप लोग भी अपनी स्किन को लेकर परेशान हैं, आपकी स्किन पर विंटर की वजह से ड्राइनेस हो चुकी है और ड्राइनेस की वजह से आपके स्किन पर ग्लो ख़त्म हो गई है, कलर आपका डल हो चुका है और रिंकल्स आना स्टार्ट हो चुके हैं आपकी स्किन पर, तो फाइनली इन तमाम प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन मैं अपनी बहनों के साथ आज शेयर करने वाली हूँ। तो यहाँ पर आज मैं शेयर करूँगी आप लोगों के साथ एक रेमेडी जिससे आप इन सारी प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकती हैं। आँख झपकते ही। और अपनी आज की इस रेमेडी में मैं जो भी चीज़ें यूज़ करने वाली हूँ वो सारी की सारी आपको बहुत आसानी से किचन से ही मिल जाएंगी, क्योंकि इस रेमेडी में जो भी चीज़ें ऐड होंगी वो रोज़मर्रा की ज़िंदगी में हमारे यूज़ होती हैं, तो उन्हीं में से निकाल कर ये रेमेडी मैंने आपके लिए तैयार की है। मेरी आज की इस रेमेडी को ऑल स्किन टाइप्स के लोग यूज़ कर सकते हैं, टीनेजर्स गर्ल्स भी इसको यूज़ कर सकती हैं, नो इशू।
तो चलें सारी गल्लों बातों को छोड़कर रेमेडी की तरफ चलते हैं।
तो अपनी इस वीडियो में मैं आपको winter का face pack बनाना बताऊंगी जिससे आप अपनी स्किन की ड्राइनेस को ख़त्म कर सकते हैं, अपनी स्किन को नरम मुलायम और चमकदार बना सकते हैं। उसके लिए सबसे पहले मुझे वन टेबल स्पून जौ का आटा लेना है। अगर आपके पास जौ का आटा नहीं है तो आप गंदम का आटा भी ले सकते हैं, नो इशू। मेरे पास घर में जौ का आटा था तो तभी मैंने जौ का आटा लिया। अगर आपके पास अवेलेबल नहीं है तो आप इजीली गंदम का आटा भी ले सकते हैं। उसमें वन टेबल स्पून मैंने योगर्ट ऐड किया, one tablespoon raw milk add किया और पिंच ऑफ हल्दी ऐड करके इन तमाम चीज़ों को मैंने अच्छे तरीके से मिक्स आउट कर लिया। तो फाइनली यहाँ पर मेरा बेहतरीन सा winterfacepack रेडी है। आपके फेस पर कोई भी मेकअप वगैरह ना हुआ हो, प्लेन वाटर से अपने फेस को वॉश करने के बाद इसकी थोड़ी सी क्वांटिटी लेकर आपने इसको अपने पूरे फेस पर लगाकर दो से तीन मिनट तक फिंगर टिप्स पे जेंटली आपने इसका मसाज करना है हल्के हाथों से। जौ का आटा जो इसमें ऐड किया गया है वो आपकी लटकी हुई स्किन को टाइट करेगा, चेहरे के ऊपर जितनी भी डर्ट मैल कचैल होगी उसे रिमूव करेगा। हल्दी जो इसमें ऐड की गई है वो आपकी स्किन से पिंपल्स और डार्क स्पॉट्स की प्रॉब्लम को रिमूव करती है, आपकी स्किन में ग्लो पैदा करती है।
योगर्ट का तो आप सबको पता ही है कि इसका कितना ज़्यादा बेनिफिट है ये हमारी स्किन के लिए। ये हमारी स्किन को मॉइस्चराइज़र फराहम करता है, स्किन से ड्राइनेस को ख़त्म करता है, कलर के कम्प्लेक्शन को ये फेयर करता है।
दो से तीन मिनट मसाज करने के बाद आपने बाकी का Face pack जो है वो अपने फिंगर की हेल्प से अपने पूरे फेस पर आपने अच्छे तरीके से थिक अप्लाई करना है। यहाँ पर अगर हमें बात करूँ कि इसको वीक में हमने कितनी बार अपने फेस पर लगाना है, तो कम अज़ कम दो दफ़ा वीक में अपने फेस पर इसे ज़रूर लगाइए। तो यहाँ पर जो मेरी फिंगर पर लगा रह गया तो उसको भी मैंने अपने हाथों पर लगा कर उसका भी कुछ ही सेकंड मसाज करने के बाद ऐसे ही छोड़ दिया था। और इसके टाइम की बात करें तो पाँच से छः मिनट आपने इसको अपने फेस पर लगा रहने देना। उसके बाद प्लेन वाटर से इसको वॉश कर लेना है। सो फाइनली यहाँ पर मैं अपने फेस को वॉश कर चुकी थी। मुझे मेरी स्किन बहुत ज़्यादा बेबी सॉफ्ट, नरम मुलायम लग रही थी। homeremedies ऐसी होती हैं, हर इंसान की स्किन एक दूसरे इंसान की स्किन से डिफरेंट होती हैं। homeremedies किसी की स्किन पर बहुत जल्द असरअंदाज होती हैं और किसी की स्किन पर असरअंदाज होने में इसको थोड़ा टाइम लगता है। यहाँ पर मुझे अपनी स्किन पर ग्लो भी फील हो रही थी। क्या ख्याल है, बहुत ही कमाल super duper hit winter face pack के क्या कहने हैं भाई।
इस रेमेडी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ट्राई करने के बाद अपने रिव्यू भी आप लोग मेरे साथ शेयर किया करें कि आप पर ये रेमेडी सूट की है या नहीं की। मेरा पाँच हो गया। <laughs> सो फाइनली ये थी मेरी आज की वीडियो। होप सो कि मेरी आज की वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रही होगी। अगर आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई है तो आप लोगों ने क्या करना है, अपनी दुआ में याद रखिएगा, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, बाय बाय, टाटा।